हेलो गाइज वेलकम बाइक ओन यूट्यूब चैनल स्टार्क स्टेड्यू पॉइंट दोस्तो इस वीडियों लेकर आप सभी के लिए बाइलोजी जीब बिग्यान का कलास्ट्यूर वालोग के लिए मोडल सेट फोर दोस्तो इससे पहले माने आप लोग यहाँ पे तिन तिन म ईससे में बता ते राता हूं। या cricket देख सकते हैं दोस्तों इस वीडियों में उलोम अड़ीस्ट्यूर को कर देखेंगे काफी इंपर्टेंट्स को को लिया गया है या रहे दोस्तों इसमें इतना भी को मनें आप डों के बताया है आप लोग कितना पहले से जानते अरट मैं आप लोग को देने वाला हूँ सभी का लिंक आप लोग को इस वेबसाइट के मदद से दिया जाएगा दोस्तों अस्टार कर सकते हैं दोस्तों यहां पे इसका पीडियेफ लेना चाहरे हैं तो टेलीग्राम पर जोएगा टेलीग्राम का लिंक मैंने के दिस्क्शन में दे दिया है और मुझे इंस्टाराम पर उफोलो कर सकते हैं जो शाथ इंस्टाराम चलाते हैं किहोंके आप लोग ह। यहां पर सियर करते और आप मुद्से कंटे कोजेज फिलेरिया इन हुमेन बेंग इट इजो हुच आप ग्रूप देखिए दोस्तों यह जो विचरेरिया ब्रैंड कॉप्टी है एक इसको जह है फिलेरियर वर्म भी बोलते हैं जो फिलेरियसिस नमक बिमारी करता है यह हैलमिंस गूर्प से आता है तो एक का जो है सही आ तो उसको इंटेमोफिली कहा जाता है तो दो का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर D कीरा यानि इंसेक्ट के द्वारा अगला कोशन है कि कॉपर टी रोकता है कॉपर टी प्रिवेंट्स तो कॉपर टी जो है दोस्तों यह एक परकाल का इंट्राइटरेरियन डिवैसेज है गर रोकता है दोस्तों यहाँ पर फर्टिलाइशन होगा ठिक है फर्टि adri दिलाइजेशन यानि यहाँ निशनको रोकता है तो तीन का जो है सही semester और यहाँ पर तो अगला कोज़िन देख्ते हैं आगला क्नाδα कोज़िन में से कौन यह om जसारित रोग है फूच अप अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि RNA के पाया जाता है तो देखिए दोस्तों बेस जो है बेसिकली दूपरकार के होता है एक होता है प्यूरीन और दूसरा होता है पैरा मीडिन ठीक है तो पैरा मीडिन में आता है एडिनिन और गौनिन और पैरा मीडिन में आता है थायमीन और य इराइन व्यून और यारेन ने दोस्तों किवल ड़ैट प्रौ सिन पाय जाता है और यद्Я रहा सब्सक्राइब यहां पर पोछ रहा है यहां परभर मेर्स क क्या संद तो 5 का पर सेटः और मेर्स उसे अलिए यराइसं चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि PCR बीदी आवर्शक है PCR मेथड इज यूज़ फूर तो PCR मेथड का यूज़ करते हैं दोस्तो DNA एंप्लिकेशन में DNA सरवर्धन में ठीक है तो 6 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर DNA एंप्लिकेशन में अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि निन में से कौन green horse gas नहीं है which of the following is not green horse gas तो इन सभी में दोस्तो nitrogen जो है green horse gas नहीं है ठीक है तो 7 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर DNA nitrogen अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि HIV निन में से किस कोशिका पर आकरमन करता है HIV attack which of the following cell तो इन सभी में दोस्तो HIV जो है HIV वायरस जिसको human immunodeficiency वायरस करते हैं जो AIDS के लिए responsible होता है यह basically helper T से पर attack करता है तो I8 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर D T helper कोशिका पर अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि कनहा राष्टी उद्ध्यान परसीद है कनहा नेशनल पार्क इज फेमस पूर तो कनहा नेशनल पार्क है दोस्तो यह basically वागो के लिए फेमस है और जो यह कनहा नेशनल पार्क है दोस्तो यह जो है MP यानि मद्द परदेश में सुचियोटेड है ठीक है तो नेशनल का जो है सही आंसरों का यहाँ पर सी बागों के लिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि DNA के परामीडिन में पाए जाता है परामीडिन परजेंट इंडियने तो अभी यह बताये थे दोस्तों के परामीडिन बेस जो है तीन परकार के होते हैं एक होता है सैटोसिन, दूसरा होता है थैमिन, और तिसरा होता है यूरासिल, तो DNA में केवल रहेगा सैटोसिन, थैमिन ठीक है, और यूरासिल केवल आरेने में होता है, तो टेन का सही आंसर होगा यहाँ पर, सैटोसिन और थैमिन, सैटोसिन, थैमिन किसमे हैं, तो ए जो है इ एनमोफिली नामक प्राकरण किसके द्वारा होता है देखिए दोस्तों जब फलावर में पोलीनेशन अगर वायू के द्वारा होता है एर के कारण होता है तो उनको एनमोफिली कहा जाता है एनमोफिली फोलीनेशन पोलीनेशन तो 11 का जो है सही आंसर हो यहां पर डी हवा या producer होता है उत्पादक होता है ठीक है तो 12 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर producer यानि उत्पादक चलिए अगला question देखते हैं अगला question है कि मेंडल ने chain किया तो देखें दोस्तों मेंडल जो है यह जो है law of inheritance को दिया था यह अपने experiment के लिए जो पौधे को चुझ किया था था दोस्तों वो पौधे था garden पी जिसका scientific name होता है पाईसम सेटाइभम ठीक है तो 13 का जो है सही answer होगा यहाँ पर डी garden पी यानि गार्डेन मत्रड अगला question देखते हैं अगला question है कि निन में से कौन एक लिंगी है हुज one of the following is the unisexual unisexual का मतलब होता है दोस्तों कि किसी भी प्लाइट में केवल एकस्स पाये जाता हो एक 6 यानि कि या तो मेल फ़ला वर पाये जाता होगा उस प्लांट में या तो केवल female फलावर पाए जायता है तो उनको ज congruate पापाया पपेटफ पलांट है ठीक है तो 14 का सही आंसर हो को यहाँ पर अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि निन में से कौन आहर सिंखला सही है हुच आप फॉलोइंग दा कॉर्यक्ट फूर्ट चेन तो इन सभी में दोस्तों ऑप्शन जो है बी जो है सही आंसर होगा इसका घास बकरी और सेर घास जो है घास को बकरी खाता है और बकरी को तो दोस्तों यहां पर जो घास जो है घास को बकरी खाता और बकरी को सेर खाता है जो एक परकार का जो है फूर्ट चेन बनाता है तो फिप्टेन का जो है सही आंसर होगा यहां पर बी चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि गोल्डेन यानि सुनाडा धान में अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि गीर अवहारने परसीद है तो जो गीर सेंक्चुरी है दोस्तों यह फेमस है सेर के लिए तो सेमेंटीन का जो है सही आंसर होगा यहां पर सेर के लिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि निकलियो साइड है तो निकलियो स बेस अगर यह इप अगर फॉस्पेट लगा देते दोस्तों अगर फॉस्पेट लगा देते तो यह हो जाता है नेकलियोट टाइड ठीक है तो आप इनको भी याद रखिएगा चली अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि सुक्राणू जनन का नियंत्रन किसके द्वारा होता है रेगुलेशन ऑफ एस्परमेटोगेनेसिस इस डन वाई तो एस्परमेटोगेनेसिस का रेगुलेशन होता है दोस्तों यह यानि लुटेंजीन हार्मोन के द्वारा होता है तो उन्नीस का जो है सही आंसर होगा यहां पर भी एलेच हार्मोन अगला कोशन देखते है आगला कोशन आये कि मानव रुधिर में AB वर्ग में तो देखें दोस्तों Middle Abjollirt brook होता है उसमें Antibody absent रहता है ठीक है और antigen दोनों present रहता है antigen जो है इसमें antigen present रहता है लेकिन Antibody जो है absent रहता है 20 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर B Antibody अनुपस्थी तरहते हैं चलिए अगला कोशन देखते हैं फिर वही कोशन आ गया दोस्तों कि golden rice में पाया जाता है which vitamins present in the golden rice तो अभी ये बताये थे दोस्तों कि golden rice में जो है vitamin A पाया जाता है तो 21 का जो है सही answer होगा यहाँ पर A, vitamin A अगला कोशन है कि मेंडल ने परस्तावित किया था मेंडल प्रोपोज तो मेंडल जो दिया था दोस्तों वो law of inheritance के दिया था यानि अनुवसिक्ता के नियम को दिया था ठीक है और यह अपना जो नियम जो experiment किया था उसके लिए वो चूज किया था अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि मिट्टी को उपजाव बनाने के लिए बनाने में सहायक है तो इन सभी में दोस्तों वायो फर्टिलाइजर जो है ठीक है यह मिट्टी को उपजाव बनाने में हेल्प करता है तो 23 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर वी बायो फर्टिलाइजर अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि यूकरियोट्स में पाए जाने वाला non-coding करम को करते है non-coding sequence in the eukaryotes is called तो जो non-coding sequence होता है दोस्तों उसको बोलते है introns ठीक है तो 24 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर see introns introns चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि मानव का उद्मूम अस्थन माना जाता है the place of origin of man तो जो परजेंट अभी human being है दोस्तों उसका जो उत्पती हुआ था वह हुआ था अफ्रीका महादेश से ठीक है तो 25 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर भी अफ्रीका अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि AIDS के लिए screening परिक्षन है the screening test for AIDS तो AIDS के लिए जो इसके लिए test होता है दोस्तों इसका नाम है एलीसा इलीसा इसका फूल फॉर्म होता है इंजैम लिंक्ड इमीनो सॉर्बेंट एसे ठीक है जो जो है AIDS को पता लगाने के लिए किया जाता है तो 26 का जो है सही आंसरों का यहाँ पर भी एलीसा तो अगला कोशन है दोस्तों 27 का कि कि समू के एंटी बोर्डी से एलर्जिक क्रिया परारम्ब होती है which group of antibody causes allergy देखे दोस्तों जब किसी को allergy हो जाता है तो उनमें जो है antibody IgE की मातरा बढ़ जाती है जो allergic reaction के लिए जिम्मेबार होता है तो 27 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर भी antibody IgE अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है दोस्तों कि restriction enzyme निम्मानकित में से कौन है तो restriction enzyme है दोस्तों यह nucleic acid को काटने में मदद करता है यह दो परकार के होते हैं एक होता है exonucleases और दूसरा होता है indonucleases जब DNA को बाहर से क आरता है तो होता है indonucleases तो 28 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी बी और सी दोनों अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि BT toxic कि से प्राप्त होती है BT toxic is obtained from BT toxic प्राप्त होता है दोस्तों वह होता है बैसिलर्स थिरिंग एंसिंस से जो एक परकार का बेक्टिरिया है स्वेल बेक्टिरिया है ठीक है और बेक्टिरिया जो आता है दोस्तों वह प्रोकरियाटिस के अंतरगत आता है तो 29 का जो है यहाँ पर सही आंसर होगा यह प्रोकरियाट से चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है दोस्तों कि जीन क्लोरिंग के समय जीन टेक्सी क से कहा जाता है in gene cleaning which is called gene taxi तो gene taxi का मतलब होता है दोस्तों को gene carry करता है जो gene को एक जगर से दूसरे जगर ले जाने में मदद करता है तो उनको जहें gene taxi कहा जाता है तो gene taxi का जो काम करता है दोस्तों वो करता है plasmid तो 30 का जो है सही answer होगा यहाँ पर be plasmid तो उमीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजे चैनल को जरूर subscribe कर लिजेगा ठीक है यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद